नमस्कार और welcome to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. नाउ यहाँ पे आप देखोगे ये है रशियन फेडरेशन और रशियन फेडरेशन के नॉर्थ में आपको मिलेगा तैमिर पेनिनसुला। ये Russia का नॉर्दर्न पार्ट है जहाँ पर बहुत सारा oil रिजर्व्स आपको मिलेगा। Actually natural gas, oil reserves बहुत कुछ यहाँ पर है। तो Russia फाइनली यहाँ पर ये चाहता है कि क्यों ना सिंस अब क्रूड oil के दाम अब धीरे धीरे बढ़ रहे हैं, यहाँ से क्रूड oil निकालो और इंटरनेशनल मार्केट में इसको बेचो और यहाँ पर कुछ रेवेन्यू कमाया जाए। तो इसके लिए Russia ने स्टार्ट किया वोस्तोक oil प्रोजेक्ट। एक ह्यूज प्रोजेक्ट है। Russia ने यहाँ पर कैलकुलेट ये किया है कि इस प्रोजेक्ट में टोटल इन्वेस्टमेंट्स इनको चाहिए होगी एक सौ दस बिलियन डॉलर से लेकर एक सौ चालीस बिलियन डॉलर्स तक। एक ह्यूज मेगा प्रोजेक्ट है और बहुत ही कम एरिया में ये सारा पैसा इन्वेस्ट किया जाएगा। नाउ इस प्रोजेक्ट के बारे में व्लादिमीर putin ने पीएम Modi को बताया था दो हज़ार उन्नीस में, जब पीएम Modi गए थे Russia में। यहाँ पे आप देखोगे ये फोटो है, व्लादिमीर putin पूरा समझा रहे हैं कि किस तरीके से हम एक port सिटी यहाँ पर डेवलप करेंगे, जो यहाँ पर oil है इसको निकाला जाएगा, फिर उसको नॉर्दर्न रूट से ये एक्सपोर्ट करेंगे दुनिया भर में। तो Russia यहाँ पर बेसिकली ये चाहता है कि इस प्रोजेक्ट में इंडिया भी एक इन्वेस्टर बन जाए, इंडिया भी यहाँ पर billions of dollars pump in करे। ऑफ कोर्स इसका फायदा भी मिलेगा, कल को जब oil की सेल होगी प्रॉफिट आएगा, प्रॉफिट को इंडिया भी यहाँ पर एंजॉय करेगा। अच्छा, आप पूछोगे कि Russia सारा प्रॉफिट खुद क्यों नहीं खा जाता, सारी इन्वेस्टमेंट ये लोग खुद क्यों नहीं करते? देखिए, सारी इन्वेस्टमेंट करने के लिए इनके पास भी आज के समय पैसे हैं नहीं, तो ये भारत और इवन चाइना को भी चाइना को भी ये लोग कह रहे हैं कि प्लीज वोस्तोक प्रोजेक्ट में आओ, अपने बिलियंस ऑफ डॉलर्स यहाँ पे निवेश करो, इन the future oil की डिमांड बढ़ने वाली है, यहाँ से आपको प्रॉफिट ही मिलेगा। नाउ जिस तरीके की बातचीत अब Russia और भारत के बीच में हो रही है, आज के समय काफी डेवलपमेंट्स हुई हैं, उससे लग रहा है कि भारत बहुत ही जल्द एक ह्यूज स्टेक परचेज कर लेगा वोस्तोक oil प्रोजेक्ट में। और ये मैं कहूंगा एक बहुत ही अच्छा स्टेप है, क्योंकि इससे पहले आप अगर देखो तो हमने ईरान के साथ कोशिश करी नेचुरल गैस oil फील्ड खोजने की इन the Persian gulf. हमारा एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा खराब निकला। जैसे ही नेचुरल गैस यहाँ पर मिली, ईरान ने जो पूरी डील है वही कैंसिल कर दी। उसके अलावा आप अगर देखो तो ओ एन जी सी विदेश ने जब भी वियतनाम का जो कोस्ट है वहाँ पर करने की कोशिश करी एक्सप्लोरेशन, कुछ खास यहाँ पे हाथ में लगा नहीं। और फिर यहाँ पर साउथ चाइना सी का इशू हमेशा बना ही रहता है। तो Russia एक्चुअली एक बहुत ही अच्छी डेस्टिनेशन है इंडियन इन्वेस्टमेंट के लिए। ओ एन जी सी आराम से यहाँ पे निवेश कर सकता है। ऑलरेडी मैं आपको ये बता दूं कि भारत सोलह बिलियन डॉलर्स निवेश कर चुका है Russia के नेचुरल गैस और energy सेक्टर में। कई मेजर गैस फील्ड और oil फील्ड है Russia में, जहां पर छब्बीस से लेकर चौबीस परसेंट स्टेक है भारत का। तो अगर यहाँ पे वोस्तोक oil फील्ड में भी भारत ने एक बड़ा स्टेक एक्वायर कर लिया तो ये मैं कहूंगा एक गेम चेंजर मूव होगा। इससे अचानक से भारत और रूस के जो रिलेशंस हैं इसमें भी आपको दिख सकता है एक मेजर बूस्ट। तो डिस्कस करते हैं इस टॉपिक को इन डेप्थ, मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे एक प्रश्न पूछूंगा। क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पर यह है कि हाल ही में आपने सुना होगा कि ज़ैपेड दो हज़ार इक्कीस मिलिट्री एक्सरसाइज स्टार्ट होने वाली है। आपको यहाँ पर सिंपली ये बताना है कि इनमें से कौन सा देश ज़ैपेड दो हज़ार इक्कीस में पार्टिसिपेशन नहीं करने वाला, इंडिया, पाकिस्तान, चाइना या फिर जापान। कमेंट सेक्शन में करिए आंसर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। ना सबसे पहले मैं यहाँ पे आपके सामने रखना चाहूंगा कुछ बहुत ही कड़वे मगर सच्चे फैक्ट्स जो हमको एक्सेप्ट करने होंगे। पहला फैक्ट तो यहाँ पर यह है कि भारत और Russia के जो इंटरेस्ट हैं ये धीरे धीरे आपस में मिल नहीं रहे। इस वजह से हम देख रहे हैं कि दोनों कंट्रीज के बीच में कुछ दरारें भी आ रही हैं, रिलेशंस में कुछ यहाँ पर दरारें भी आ रही हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको ये बताता हूँ, भारत और रूस का जो trade है ये सिर्फ टेन बिलियन डॉलर्स के आसपास है, बहुत ज़्यादा कम है। अगर आप इसको कंपेयर करोगे Russia चाइना trade से तो ये है एक सौ दस बिलियन डॉलर्स, ग्यारह गुना ज़्यादा है Russia चाइना का trade. और इंडिया Russia का टारगेट ये है कि दो हज़ार पच्चीस तक जो आपसी trade है ये तीस बिलियन डॉलर करेंगे। क्या इसको ये अचीव कर पाएंगे? मुश्किल है। Now even though India Russia का trade आपस में काफ़ी हद तक लो हो, दोनों कंट्रीज के रिलेशन अच्छे रहते रहे because of defence deals. हम Russia से बहुत सारा मिलिट्री इक्विपमेंट परचेज करते थे, मगर जो हमारा हॉरेबल एक्सपीरियंस रहा है मिग विमानों के साथ, मिग इक्कीस, मिग ट्वेंटी नाइन लगातार क्रैश करते रहते हैं। और ऐसा भी नहीं है कि हमारे पायलट्स में कुछ कमी है, इंडिया कुछ यहाँ पे गलत कर रहा है, क्योंकि हमारे पास और भी वेरियस यहाँ पर फाइटर जेट्स हैं, मिराज दो हज़ार है, रफाल भी अब आ चुका है, वो तो इतना क्रैश होते नहीं है। एक्चुअली मुझे याद नहीं आ रहा कि लास्ट टाइम कब एक फ्रेंच विमान क्रैश कर गया था। तो रशियन विमान देखिए बहुत ज़्यादा क्रैश करते हैं, और सुखोई तीस के साथ तो देखिए अब इंडियन एयरफोर्स इतनी ज़्यादा अनसेटिस्फाइड लग रही है कि जो यहाँ पर मिसाइल्स हैं वो भी हम ले रहे हैं इसराइल से। आपको पता होगा हमने रिसेंटली सुखोई थर्टी में इंटीग्रेट कर दिया था इसराइल स्पाइस टू थाउजेंड को। तो अगर आप एस फोर हंड्रेड को छोड़ दो, जो एक एक्सेप्शनल पीस ऑफ टेक्नोलॉजी है, उसको आप अगर छोड़ दो, और जगह हम रशियन डिफेंस इक्विपमेंट पर इतना भरोसा कर भी नहीं रहे। फिर यहाँ पे बात आती है ग्लोबल जियोपॉलिटिक्स की। एक तरफ Russia इतना ज़रा करीब हो चुका है चाइना के कि रिसेंटली इनके विदेश मंत्री ने कह दिया था कि इंडिया अब एक ऑब्जेक्ट बन चुका है वेस्टर्न कंट्रीज का, प्राइमरली यूरोप और यू एस ए का, और आज के समय इंडिया को ये इस्तेमाल कर रहे हैं, वेस्टर्न कंट्रीज इस्तेमाल कर रही हैं अगेंस्ट चाइना। ये कहा था ओपनली Russia के फॉरेन मिनिस्टर ने। तो क्लियरली यहाँ पर हम देख सकते हैं कि भारत और रूस के रिलेशंस खराब हुए हैं। और इन the future मैं आपको ये बता दूं कि अगर इंडिया को Russia के लिए रेलेवेंट रहना है, हम चाहते हैं कि Russia की फॉरेन पॉलिसी में इंडिया की इंपॉर्टेंस बनी रहे, उसमें एक सेक्टर का मेन रोल होने वाला है। वो सेक्टर डिफेंस सेक्टर नहीं है, वो है energy सेक्टर। डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग भी कुछ हद तक करेंगे, मगर वहां पर बहुत ज़्यादा स्कोप हमको दिख नहीं रहा इस वक्त। वेराज आप अगर देखो energy सेक्टर, तो यहाँ पे गणित बहुत ही सिंपल है। इंडिया अपने बिलियंस ऑफ डॉलर्स देगा Russia को, Russia वो पैसा लगाएगा अपने देश की oil फील्ड में, और यहाँ पर दोनों देश मिलकर क्रूड oil निकालेंगे और बेचेंगे और प्रॉफिट शेयरिंग यहाँ पर करेंगे। अब यहाँ पर आप कहोगे Russia को बिलियंस ऑफ डॉलर्स क्यों चाहिए होते हैं क्रूड oil निकालने के, सऊदी अरेबिया को तो नहीं चाहिए होते।
देखो फर्क यहाँ पे है ज्योग्राफिकल टेरेन का। जो रीजन्स है Russia में जहाँ से क्रूड oil निकलता है वहाँ से क्रूड oil निकालने के लिए आपको बिलियंस ऑफ डॉलर्स डालने पड़ते हैं। वेरास सऊदी अरेबिया का जो क्रूड oil है, गल्फ कंट्रीज़ का जो क्रूड oil है, ये ज़्यादातर आपको मिलेगा पर्शियन गल्फ के आसपास, जो बहुत ही आसानी से आप एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। उसके लिए ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आपको चाहिए नहीं होती। तो Russia चाहता है इंडियन इन्वेस्टमेंट्स और इंडिया यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने को तैयार है, इसलिए भारत ने पहली बार Russia में ओपन किया इंडिया energy ऑफिस। ऐसा ऑफिस इंडिया ने कहीं भी ओपन नहीं किया। ऐसा ऑफिस आपको यू एस में, सऊदी अरेबिया में, यू ए ई में कहीं भी नहीं मिलेगा। ये energy ऑफिस सिंपली इसलिए बनाया गया है ताकि इंडियन कंपनी सीधा यहाँ पे आके जो इन्वेस्टमेंट करनी है Russia में उसका प्रोसेस स्टार्ट कर पाए। यहाँ पे आप देखोगे inauguration of the India energy office in the capital of Russia Moscow. और अभी भी रिसेंटली आप देखो तो हमारे जो energy मिनिस्टर हैं हरदीप सिंह पुरी साहब, ये गए थे Russia में और इन्होंने भी ये कहा है कि बहुत ही ज़्यादा बड़ी अनाउंसमेंट्स होगी in the future between India and Russia. Now यहाँ पर मैं मेंशन करना चाहूँगा एक नए सी रूट का भी जो Russia इस्तेमाल करेगा, जिससे ये जो क्रूड oil है ये कल को भारत को भी बेच सकते हैं। ये मैं आपको समझाता हूँ कैसे होगा। यहाँ पे आप देखोगे ये वो रीजन है Russia का जहाँ से क्रूड oil निकाला जाएगा। उसके बाद क्या है कि ज़्यादातर क्या होता था इससे पहले कि शिप यहाँ से निकलती थी, उसके बाद यहाँ पर स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर, यहाँ पे है स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर, यहाँ से होते हुए मेडिटेरेनियन सी से गुजर कर ये फिर इस्तेमाल करती थी सुएज कैनाल का। अब क्या हो रहा है कि यहाँ पर नॉर्थ में ना आर्टिक की जो बर्फ़ है ये पिघल रही है। हालांकि ये बहुत ज़्यादा दुखद बात है। आप अगर पूरी ह्यूमैनिटी को इकट्ठा देखो तो आज के समय अगर आर्टिक की बर्फ पिघल रही है और वहां पे हम डिसाइड कर रहे हैं कि चलो इसी बहाने trade कर लेते हैं, ये कुछ हद तक ऐसे ही है जैसे एक आदमी है उसका घर जल रहा है तो वो आदमी कहे चलो इसी बहाने यहाँ पे जलते हुए घर पर रोटियां भी सेक लेता हूँ, तो ये कुछ हद तक वैसा ही है। ओवरऑल ग्लोबल वार्मिंग के लिए बहुत बुरे संकेत है, मगर आप कह सकते हैं एक छोटा सा बेनिफिट इसका यहाँ पर यह है कि नॉर्दर्न सी रूट क्लियर हो चुका है। अब Russia आराम से यहाँ से oil निकाल कर सीधा इसी रूट से होते हुए यहाँ पर पैसिफिक ओशन से यहाँ से जाकर ये oil बेच सकता है चाइना को, आसियान कंट्रीज़ को, और मलक्का स्ट्रेट से गुजरकर यहाँ पे है मलक्का स्ट्रेट, सीधा यहाँ पर जो ये oil है ये इंडिया को भी बेच सकता है। तो ये रूट जो है Russia को सस्ता पड़ेगा और सुएज कनाल के यूज़ में जो बहुत ज़्यादा पैसे खर्च होते हैं वो भी यहाँ पे खर्च नहीं होंगे। सुएज कनाल के लिए भी ये रूट काफ़ी हद तक अच्छा है क्योंकि इससे यहाँ पर ट्रैफिक भी कम लगेगा। तो इन the future Bharat का यहाँ पे जो निवेश होगा इसके और डिटेल्स सामने आएंगे, मगर अभी तक ये बात पक्का है कि इंडिया और Russia के रिलेशंस इन the future जिस पिलर पे खड़े होंगे उस पिलर का नाम होगा energy सेक्टर। ना वापस आते हैं उस क्वेश्चन पे जो मैंने आपसे पूछा था, ज़ैपर दो हज़ार इक्कीस मिलिट्री एक्सरसाइज, इसमें कौन सा देश पार्टिसिपेशन नहीं कर रहा? तो सही उत्तर यहाँ पे है option option D, Japan is the right answer. India, Pakistan, China यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। टोटल बारह से भी ज़्यादा कंट्रीज यहाँ पर पार्टिसिपेट करेंगी। ये युद्धाभ्यास होंगे तीन सितंबर से लेकर सोलह सितंबर तक और Sri Lanka, Uzbekistan, Kazakhstan, Nepal, various countries यहाँ पर पार्टिसिपेट करेंगी। और यहाँ पे आप देखोगे इंडियन आर्मी ने यहाँ पर दो सौ सोल्जर्स का जो कंटीजेंट है ये भी भेज दिया Russia की तरफ फॉर ज़ैपेड दो हज़ार इक्कीस। एंड फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि Unacademy का कॉम्बो पैकेज अवेलेबल है। सिंपली यहाँ पे जाओ कमेंट सेक्शन में, ये जो पिन कमेंट का लिंक है इस पर क्लिक कर लो और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं ये कॉम्बो पैकेज, जिसके अंडर आप U P S C prelims, mains और ऑप्शनल तीनों की ही तैयारी आप इकट्ठा कर लेंगे। सिंपली यहाँ पर क्लिक करो पिक ए प्लान पर और यहाँ पे आप खरीद सकते हैं ये पैकेज जो चौबीस मंथ का पैकेज है। ये आपको यहाँ पर पड़ेगा three thousand three hundred twenty four rupees per month का, मगर ये प्राइस पे करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि सिंपली यहाँ पे आपको एक कोड डालना है पी डी टेन और प्राइसेस अपने आप यहाँ पर गिर जाएंगे। So use the code P D ten and save your money. So इसी नोट के साथ ये है यहाँ पर वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.